साधे 9 हो चुके हैं जिस टैम से मैंने अपने व्लोग की भी और काम की दोनों की ही सरुआत की हैं क्योंकि आज मुझे यह था कि पहले मैं अपना वीडियो का काम कर देती हूं साधे साथ तो वैसे ही हो जाते हैं बच्चे स्कूल जाते हैं फिर यह जाते हैं और उसके बाद फिर मैं अपना जो रंगला रियाना चैनल हो ऊसपे वीडियो वीडियो का काम है वह वीडियो जाती हूं तो आधarten लगे लग गदे क्याई कि तो वैसे, याडिटिंग अपलोड वेगेरा का थमनेल टाइटल बहुत चारे काम हो जाते हैं तो वो अपने काम किये तो साड़े नो इस टाइम पर हो चुके थे अब मैं सुचा कि छोलो कई दिन हो चुके हैं अपनी जो बैट सीटब वो चेंज कर देते बस आजकल आजकल में टाइम निकलता ही जा र करड़े पर ही है क्योंकि उसका मन था ममें मुझे बार्बीडोल वाड़ी जो बैट सीट है वो चाहिए लेकिन उसका आकेली का बैट तो है नहीं तो इसको मैं यूज करती हूं हालंकि होता ही है कि बहुत कम लगाती हूं मैं इसको तो अब भी यह वैसी कि वैसी है कलर वग और अब यहां पर आ गई हूं मैं मसीन लगाने के लिए पाणी चल रहा है मसीन में और जो सरफ है मैंने वह भी डाल दिया है क्योंकि ना कपड़े बहुत सारे हो रखे थे और फिर मुझे आज ही दुलने थे कल मुझे अपने तयारी करनी है जाने की और परसू तो फिर हम स कि शोलो में जो बरतन है पहले वह साफ करके रख दे तो क्यogy में कि बरतन साफ होगा उसके बाद फिर जाड़ो वूचे का काम होगा तो उब यहां पर एक बार मंने तो अब उसको में बार डाल करके आ गई हूं पती को और अब यहां पे जो सारे बरतन है उन पे जो साबून है वो लगा लूँगी और फिर इनको दो करके रख दूँगी और यह ना जो बास्केट है यह मैं वैसे ले करके आई थी बच्चों के कपड़े रखने के लिए लेक की इजिन के हिसाब से पर नहीं मिल रहा है वह पर यह वैसे हैं जिसे कफी कलर है और जो अरा कलर है वो लिए और जो फिरोजी सा कलर है वो लूच्चों मेंगी मिल रही है उन सब से देखूंगी मार्केट से ले करके आऊंगी अगर मुझे इन दोनों कलर में मिल गई तो बस कलर का चकर चल रहा है वरना बासकर तो मैं कब की मंगवा लेती और अब आगे हूं बात्रूम में क्यूंकि जो पहला चकर हो मेरा दोल चुका था और पीच में आप लोगों को याद दिला रही हूं प्लेज वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि देखो कल बोल दिया था ना कल साड़े चार अजार व्यूज पे ग्यारा सो के कुछ लाइक थे और वैसे 19-20,000 पे वह लाइक नहीं आते हैं तो क्याने से मत किया करो बिना कई भ करेंगर से कल भी कमेंट आए देख दो कि क्यों करें ये बात वो बात तेरे पास टाइम नहीं है हमारे पास भी टाइम नहीं है तो बैनो मैं आप खुछ तो बोलती नहीं हूं यह जो बात मैं निकल बोली थी ना यह मैंने यह गुसे में आगर किया ऐसे बोली थी यह मैंने बहुत सारी लड़कियां भी मेरे साथ जूड़ी हुए हैं पढ़ने वाली भी कई बार माय के गई हुए हैं वहां पर टाइम नहीं लग पाता है तो उन्होंने पनी मजबूरी भी बताई किसी में नहीं लाइक तो करते हैं कमेंट इस वज़े से नहीं कर पा रहे थे तो किया वह भी वीडियो पर लाइक कमेंट नहीं करते तो कोई मजबूरी थोड़ी है ना कोई धक्का थोड़ी है तो यह तो सारी उसकी बात हो बहुत जो कर रहे ना उन्हीं तक कही जाया कर रहे अर यह बात मैं स्पेसल उन्हीं लोगों को बोले जो पहले करते थे अब नहीं भाई सब आओ और सब करो सब क्यों करेंगे वही क्या जरूर रंग करने की जो लोग अमें चाहता है कहीं न कहीं हमारे लिए दिल में थोड़ा बुछ प्यार है वहीं करेगा और उन्हीं वीडियो में बिल्कुल लग से बोला था और उन लोगों ने किया है ना सबसे बड़ी वात हुआ है तो यहां पर गैस और जो कंटोटों पर वो मैंने साफ कर दिया है एक बार मैं साबून से कर देती हूँ दो बार फिर गिले कपड़े से और लास्ट में फिर सुखा कपड़ लगा देती हूँ तो बहुत अच्छे से साफ हो जाता है और अब यहां पर मेरा जो दूसरा चक्तर है वह भी दूल करके सुख गया है तो अब यहां बे मैं इनको बाहर सुखा दूँगी और आज बार इसने बहुत बार मैंने कपड़े बाहर सुखाए बहुत बार अंदर डाले क्या था मैं डाल रही थी फिर टप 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 फिर मैं अंदर डाल रही थी फिर क्या पता दूप सी निकल आवा थी फिर डाल दू थी फिर फिर बार इस तो दो तिन बार मेरे कपड़े उतरवाए दो तिन तो बहुत कम ऐसा होता है कि कोई आई जाता है तो हम बैठ जाते हैं वरना कोई यहां पर बैठता ही नहीं है पूरा दिन पूरा पूरा दिन ऐसा हो जाता है कि हम यहां पर आकर के बैठते ही नहीं तो इस pozya से जापर बैठेगा नहीं तो बैठ रहेगा फिर बैठ सिट भी क्या गंदी होगी अगर भतेच पर को但 दिन इनके और नहीं रूममें तो मैंने जो वो लगा दी है और अब मैं कर लूँगे अपना जाडू पोच्छे का काम और उसके बाद फिर नाने चले जाओंगे सवादो हो चुकिए इस ताइम पे और बारी सागी है मेरे मने जो बैया से हो बार खोल दिये पाने फिलाजर के बार रिवान देगी और मेरा काम अभी निपता है राम राम जी आप सभी को कैसे हो आप सब आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल विलेज लाइफ इजीमा में और कई दिन से हम एक बात डिसकस कर रहे थे घर पर तो हमने सोच रहे कि आपके साथ भी वो सेयर की जाए क्योंकि आप भी हमारी फैमिली के एक मेंबर हो और जो खुसी हो या दुख हो हम आपके साथ सांजा करते हैं तो ये बात भी आपके साथ सेयर करने ही बनती है हम गाड़ी लेने की सोच रहे हैं क्योंकि जब भी हम कहीं दूर जाते हैं तो आपके कुमेंट आते हैं कि आप तंग हो जाते हो तो आप बताना हमें कुमेंट करके कि क्या हमारी जो राय है वो सही है और आपकी राय हमारी राय से कितना मेल खाती है तो बाई बताना क्योंकि ना पता है क्या होता है देखो तंग अंभी हो जाते हैं ऐसी बात नहीं है अब क्या होता है कई बार हमें ना बच्चे गर पे छोड़ करके जाने बढ़ते हैं इस वज़से क्योंकि अब यह लगा लो हम कोथरी देने ही जाएंगे ठीके मैं जाती तो अब क्या हो गया कोथली का समान भी ज्यादा हो जाता है तो हमें दोनों बच्चे घर पे छोड़ने पड़ते हैं और बच्चों के बगार फिर भाई बाता समझ चकते हो आप मां का मन नहीं वादा और उस उसमें बाकि इतनी ज्यादा जूरूरत भी नहीं पड़े कोई मि को बाइक पर रिस्क था है ना क्युकि वह रास्ता था ना बिल्कुल खेट से और इतना भी हम यह सोच रहे हैं बाकि कई बार कि पहले इनका मन था मैं बिल्कुल मनागरती थी अपने सुना भी होगा कभी कि नहीं गाड़ी निले निले लेकिन अब जब हमें दो बार गए रात में 12 वारा बज़े आई हैं तो उस टेम बे मैंने देख्या भी अगर बाई चांद से मारे साथ कुछ हो जाता है क्योंकि गाड़ी में सेफ होते हैं बाइक पे आदमी क्या कर लेगा कुछ भी नहीं कर सकता तो भी देखो कुछ ना कुछ हमें पहना भी होता है हमारे पास फोन भी हैं बाइक भी अगर हमें ही चोट कुछ आ जा जाए तो वह सब चीजें भी फैलना फिर उसके आगे और एक बात हो रहा है क्योंकि अब कानुन वस्था का भी दिवाले पिट चुका है पहले कोई वार्दा तो थी भी उस जगही हो गया लेकिन आज तो हर गाओं मे में हर सहर में हर मोड पर ऐसी घटनाएं होती रहती हैं अम रात में आते हैं तो उस चीज को सोच करके हैं अब कई बार आना जाना भी पड़ जाता लेट तो मिये सोच रहे हैं कि क्या पता कभी इतना नुक्षान तो हुआ से करवा वेठे जितने हमारे गाड़ी पर ना तक रहे हैं नहीं गाड़ी लेने से पुरानी गाड़ी लेकर के उस पर मास्टर जी अपना जो आत साफ करें कि कहना उस वज़े से बाकी गाड़ी आपने देख लिए और देखेंगे वह लेंगे दूसरी लेंगे कब लेंगे क्यूंकि मेरा मन यह कि मैं को यह बोलो अगर लेनी है तो 20 जुलाई तक लेनी है और ना फिर बाद में आपको अगले पर दे पर मिलेगी अगले पर पता लग जाएगा यह बोल रहे थे कि इसके पर लेंगे जय के बर्डे मैंने का नहीं जय देखो बच्चा है एक तो भई इनके बर्डे पर में लें तोड़ा सा यह हो है थोड़ी बूत कर रखी है तो उस उसमें हम एक थोड़ा सा यह हो भी हां इनको गाटी मिलगी बर्डे पर क्यूंकि तो देखो यह चलावेंगे है ना इप गाटी मन थोड़ी में लगी के फाइदा क्योंकि तो ज्यादा यूज महीं नेगा होगे बच्चे आपने भी च दुखी हो जाते हैं कभी ना कबार तो लेनी ही है कितने दिन हम इस चीज से बचेंगे और बस मैं यह बोल रहे हूं को कि जब भी आप 4-5 बार जब भी कहीं पे जाओ ना तो दूसरी सीट पे कोई अच्छा सा ड्राइवर और चाहिए और इन से अच्छा ड्राइवर कोई ह ले जाते हैं लेकिन फैमली बेठती है ना साथ में तो आदमी को थोड़ा सा डर गबराट अडबराट होती है तो कई दिन आम नहीं बेठेंगे बैसात में ना बच्चे ना मैं यह एक हैं ले जाएं और साथ में किसी को ऐसा हो बढ़ी जो बंदा बिल्कुल अपने बराब जब पढ़ता हूं तो मुझे बहुत खुशी होती है आप इतना प्यार देते हो इसनी दूर दूर से उत्ते हुए तो मेरे से ज्यादा कमेंट पढ़ने की जल्दीन को होती है यह मेरे से पहले कमेंट पढ़ते हैं हर वीडियो के और एक कमेंट आया था जब पिछली बार पढ़ते हैं तो यह बहुत अच्छे वाड़ा है और उसने कमेंट किया था कि नई सिमा भी मत लेना यह बात वह बात उसने बहुत चारी चीज़े बताई दी तो वह चीज़े पढ़कर के मैं को यह लगा था कि यहां बोली यह भी सही रहा है हम बखी का खर्चा बोद हो ज तीसरे दिन अपते में जरूरत पढ़ती रहती है में इतनी जरूरत ने क्योंकि टो आना भी हमारा बिल्कुल नच्दीक है और स्कूल में तो कोई मतलबी नहीं है तो बहुत नहीं है क्योंकि पाइदल भी चलिया जाता था मेरा एक दोस्ता उसके साथ साथ साइकल पे चले तो इनको अच्छा मानते हैं बाकी जब गाड़ी आ जाएगी तो इदर उदर जाना भी पड़ेगा चकर लगते रहेंगे बस खर्चाई है वह मतलब का यह लगा लो चलो कोई नहीं देखते हैं बही कर ज़रूरत इतनी मैसु सोजाती है कि अभी ले लें फिर हम यह सोच ल झाल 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 झाल